मैं आप सभी के सामने हाथ जोड़ता हूं, हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि Ctet Appearing वालों को मौका दे दीजिए। bpsc शिक्षक भर्ती फेज टू में वो स्टूडेंट आपका इंतजार कर रहे हैं बड़ी बेसब्री से कि आप लोग कब संशोधन करो और कब हमें मौका मिले। हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Pariksha Guide पर। तो दोस्तों बीपीएससी की तरफ से एक और नया नोटिस जारी किया गया है। देखते हैं कि इस नोटिस में ऐसा क्या बीपीएससी ने कहा है और क्या Ctet Appearing वालों को अभी भी मौका मिलने के चांस हैं या नहीं मिलेगा मौका। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखते हैं। दोस्तों ये नोटिस है, ये कल की डेट में सत्रह नवंबर को जारी हुआ है। आयोग द्वारा प्रकाशित विज्ञापन संख्या सत्ताईस दो हज़ार तेईस विद्यालय अध्यापक विज्ञापन के अंतर्गत वर्तमान में चल रहे ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया एवं बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की प्रक्रिया सर्वर मेंटेनेंस के कारण दिनांक अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस की रात से दिनांक बीस नवंबर दो हज़ार तेईस सुबह आठ बजे तक बाधित रहेगी। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन संबंधी प्रक्रिया एवं बत्तीसवीं न्यायिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की प्रक्रिया सुचारू ढंग से जारी रहेगी। मतलब कि दोस्तों दो दिन के लिए बीपीएससी की जो साइट है वो बिजी रहने वाली है सर्वर मेंटेनेंस के कारण। ठीक है, उसके बाद जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ठीक है, जैसा कि इसमें दिया हुआ है विद्यालय अध्यापक विज्ञापन के अंतर्गत, ठीक है, और न्यायिक मुख्य सेवा। ठीक है, तो दोस्तों ये इसके अंदर इंफॉर्मेशन दी हुई है। ठीक है, साइट बिजी रहने के कारण तो काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे थे क्या फॉर्म की डेट बढ़ सकती है। तो दोस्तों अभी तक कह पाना मुश्किल है कि पच्चीस नवंबर तक जो फॉर्म की डेट है फॉर्म भर सकते हो आप लोग, क्या उसके बाद डेट बढ़ सकती है? कह पाना बहुत मुश्किल है, शायद ही बढ़े, क्योंकि इस बार बीपीएससी, ठीक है, कोई भी एक्स्ट्रा दिन देना नहीं चाहता है। बीपीएससी ने साफ-साफ कहा है कि इस बार हम लोग किसी स्टूडेंट को सुधार करने के लिए समय भी नहीं देंगे, क्योंकि उन्होंने पहले फॉर्म भरा है पिछली बार, उनको पता होना चाहिए। काफ़ी स्टूडेंट फ़ोटो गलत लगा देते हैं, सिग्नेचर गलत कर देते हैं, ठीक है, चाहे वो कैफ़े वाले की गलती हो या स्टूडेंट की गलती हो, और वो डॉक्यूमेंट अपना गलत अपलोड कर देते हैं। ठीक है, वहाँ पर जाकर जब एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं तो अपना रोल नंबर गलत भर देते हैं, नाम गलत भर देते हैं। ठीक है, तो बीपीएससी ने कहा है कि हम लोग इस बार सुधार करने के लिए ज़्यादा समय, समय देंगे ही नहीं। ठीक है, तो यही अब मुद्दा उठता है कि Ctet Appearing वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अभी तक इस पर कोई भी बात नहीं कही गई है कि Ctet Appearing को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। बाकी स्टूडेंटों के द्वारा जो हमारे बिहार के स्टूडेंट हैं वो लगातार अपनी आवाज़ को उठा रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से या हर जगह वो अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं ताकि Ctet Appearing वालों को मौका मिल सके। सरकार का ध्यान वो अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं ताकि उनको इस भर्ती में शामिल किया जा सके। और बाकी पहले ही सरकार कह चुकी है कि अगस्त के हर महीने में अगस्त के हर महीने में Bihar sikshak Bharti करवाई जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं कि Ctet Appearing वालों को मौका मिलता है या नहीं मिलता। जनवरी 2024 में सीटेट का एग्ज़ाम होने वाला है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें।